दुलारी की गागर। भोलू शहर से बड़े ही दिनों बाद गांव में अपने चाचा के घर आया है।
मैं कितने दिनों बाद गांव आया हूँ, यहाँ कितना अच्छा लगता है।
तुम्हारा सफ़र कैसा रहा?
भोलू, तुमने गांव आकर अच्छा किया। हम खूब खेलेंगे और मस्ती करेंगे।
आओ बेटा, बैठो, कुछ खा पी लो फिर खेलना। नाश्ता करने के बाद, दुलारी, तुम नदी से पानी ले आओ।
नदी से पानी किस लिए? घर में काम के लिए, जैसे पीने, खाना बनाने, हाथ धोना, सब्जी धोना, घर की सफाई आदि के लिए। हमारे यहाँ तो पानी नल से आता है। नल से? हाँ, क्यों तुम्हें नहीं पता पानी कहाँ कहाँ से मिलता है? हाँ पता है मुझे, पानी कहाँ कहाँ से मिलता है। कहाँ कहाँ से मिलता है बताओ तो? हैंडपंप से, कुएं से, नलकूप से, बारिश से, झरने से, नदी से, नहर से, झील से और समुद्र से भी। ठीक कहा, पर समुद्र का पानी हम पी नहीं सकते, वो बहुत ही खारा होता है। मेरे घर में तो पानी नदी से ही आता है, गागर में भर के सर पर रख कर। अरे मेरी प्यारी बहन, तुम तो नाराज हो गई, मैं तो मजाक कर रहा था। चलो मैं भी चलता हूँ तुम्हारे साथ। चलो। दुलारी, नदी का पानी गंदा होता है ना? हमारे शहर से होकर जो नदी जाती है उसका पानी तो बहुत गंदा है, उसका पानी काला और बदबूदार है। तुम्हारे यहाँ नदी का पानी गंदा होगा, पर हमारी नदी का जल एकदम स्वच्छ व निर्मल है। कैसे? इसकी दो वजहें हैं। पहली, हमारी नदी सीधा पहाड़ों से आती है, इसमें किसी गांव या शहर की गंदगी नहीं है। और दूसरी वजह? दूसरी वजह है हमारे गांव के लोग। गांव के लोग कैसे? हमारे गांव के सभी लोग बड़े से लेकर छोटे तक सभी नदी की स्वच्छता को लेकर काफी जिम्मेदार व जागरूक हैं। कैसे? सभी इस बात का पूरा ख्याल रखते हैं कि नदी का पानी किसी भी तरह से दूषित न हो। जैसे कोई भी अपने कपड़े नदी में नहीं धोता, ना ही अपने पशुओं को यहाँ नहलाता है, ना ही इसमें खुद नहाता है। हर कोई इस बात का ध्यान रखता है कि किसी भी प्रकार का कूड़ा नदी में ना जाए, किसी भी प्रकार का दूषित जल, मल आदि नदी में नहीं डाला जाता। अच्छा। और समय समय पर नदी की सफाई भी होती रहती है। हम पानी का भी सीमित उपयोग करते हैं, जहाँ तक हो सके पानी का बचाव करते हैं।
दुलारी व भोलू गागर लेकर नदी किनारे पहुँचे।
ये नदी कितनी सुंदर है, इसका पानी कितना साफ़ है। काश हमारे शहर की नदी भी ऐसी बन जाए।
जैसे ही दुलारी आगे बढ़ी, इतने में एक मगर आ जाता है।
भोलू देखो कितना बड़ा मगर। मगर कहाँ?
जैसे ही मगर मुँह खोलकर आगे बढ़ा, दुलारी ने गागर उसके मुँह में फेंकी।
नदी में। तुम्हारी गागर तो इसके मुँह में अटक गई, अब तुम पानी कैसे भरोगी? कोई न कोई तरकीब तो लगानी पड़ेगी, घर के लिए पानी लेकर तो जाना है। पर कैसे?
दुलारी सोचते हुए,
मेरे तीन गिनने के बाद तुम मेरे साथ ज़ोर से छींकना, ठीक है? ठीक है। एक, दो, तीन। आग छी। आग छी।
मगर मेल।
गागर तो नहीं निकली, अब क्या करें? इस बार कुछ और करना पड़ेगा। क्या?
दुलारी धीरे से।
भौं भौं भौं। ठीक ठीक है। एक, दो, तीन। भौं भौं भौं। भौं भौं भौं।
भौं भौं की आवाज़ सुनकर मगर हड़बड़ा गया और गागर निकल गई। गागर के निकलते ही मगर वहाँ से भाग गया।
अरे वाह दुलारी, तुमने तो कमाल कर दिया। मैं जल्दी से अपनी गागर में पानी भर लूँ, माँ राह देख रही होगी।
दोनों गागर में पानी लेकर घर की ओर चले जाते हैं।